इस तरीके की doormat अगर आप ऑनलाइन सर्च करोगे तो काफ़ी महँगी मिलती है और इसको हम घर पर ही बहुत सरल तरीके से साड़ियों से, दुपट्टों से बना सकते हैं। ना ये सिलाई से बनती है, ना क्रोशिया से, हाथ से बनती है। तो आइए देखते हैं। और अगर आपके पास इस तरीके की कोई प्रिंटेड साड़ी हो, प्लेन साड़ी हो या दुपट्टा हो तो वो आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है कि अब जो हमारी साड़ी है उसकी हम स्ट्रिप काट लेते हैं लंबी लंबी। तो देखते हैं कि इसकी हमें किस साइज़ में स्ट्रिप काटनी है। तो इस तरीके से इसकी हम करीब इतनी चौड़ी स्ट्रिप काट लेंगे और इतनी ही बड़ी बड़ी स्ट्रिप हमें दुपट्टे की काटनी है अगर आप दुपट्टे से बनाएं तो। अब इसी की माप की हम इस तरीके से माप कर लेंगे। इसी की माप की हम सारी साड़ी में से अपनी स्ट्रिप कट कर लेंगे। इस तरीके से सारी स्ट्रिप काट के और ये हमने गोले बना लिए हैं। तो अभी हमने इसमें एक साड़ी ही यूज की है।
और सबसे अच्छी बात यह है कि इसको बनाने में ना हमें क्रोशिया की ज़रूरत पड़ती है, ना ही सिलाइयों की। ये मैट हमारी पूरी हाथ से बनकर ही रेडी होगी और बहुत ही सरल इसका तरीका है बनाने का। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इस तरीके की हमें एक पहले नॉट बना लेनी है। तो इस तरीके का हमारा एक फंदा बन जाएगा और इसी फंदे में से हम इस तरीके की जो हमारी जैसी चोटी होती है उस तरीके के हम फंदे में से फंदा निकालते जाएंगे। तो जितनी लंबी आपको इसको रखना है उसी हिसाब से आप इसमें फंदे इस तरीके से बना लीजिए। तो जैसे बालों की चोटी बनाते हैं उसी हिसाब से इसमें फंदे बनाना है। इस तरीके से हम फंदे बनाते जाएंगे।
मैं आराम आराम से कर रही हूँ ताकि आपको इजीली विजुअल हो और जितनी नॉट इसमें लगानी है इसे उतना ही खुला रखना है। अब ये आपको कितना रखना है, जितनी आप अपनी मैट की विड्थ रखना चाहते हो उसमें आपको उतनी ही नॉट लगानी है। आपको जितना लंबा बनाना हो उतनी ही बार आपको इसी नॉट के बीच में से निकालना है। मुझे इतनी ही विड्थ रखनी है तो मैं इसमें इतनी ही नॉट लगाऊंगी और लास्ट वाली नॉट में आपको एक्स्ट्रा लगानी पड़ती है। जितनी आपको विड्थ रखनी है उतनी आप नॉट लगा लीजिए और एक नॉट हम इसमें एक्स्ट्रा लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये एकदम सेम डिज़ाइन बनती है आगे से पीछे से। तो इस तरीके से ये चोटी टाइप की बन जाती है। अब एक नॉट हम इसमें एक्स्ट्रा इस तरीके से लगाई है, इसको हमें ऊपर साइड मोड़ना है। इसको नॉट को हम इस तरीके से आगे साइड को मोड़ेंगे और इसी फंदे में हमारी डिज़ाइन बनेगी। तो इस तरीके से अब जो हमारी नॉट है उसके नीचे से अब हम दूसरे फंदे में बुनेंगे। एक फंदा तो हम इसी को काउंट करेंगे, तो एक फंदा हमारा ये हो गया। अब एक फंदा हम जस्ट इसी के बगल में बुनेंगे। तो इसको हमें इतना बड़ा फंदा रखना है कि हाँ आराम से हमारी इसमें उंगली चली जाए। अब जो बगल वाला दूसरा फंदा है उसमें से हम निकालेंगे। ये जो हमारे फंदे हैं चोटी के, इन्हीं फंदों में से हम अपनी बुनाई बनाएंगे।
इस तरीके से हम ये वाला बगल वाला फंदा पकड़ेंगे और इसी फंदे में से निकाल लेंगे। एक फंदा तो हमारा जो किनारे पे है वो काउंट हो जाएगा और बगल वाले फंदे से हमें इसको इस तरीके से निकालना है। तो फंदे हमें एकदम बराबर साइज के निकालना है और इसी तरीके से हमें प्रत्येक जो हमारी चोटी की लंबाई है उसी फंदे में से फंदा निकालना है इस तरीके से। और फंदे की लंबाई हमें एकदम बराबर रखना है और इसी तरीके से फंदे में से फंदा निकालकर और हम कंटिन्यू इसकी पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। तो बहुत ही इजी होता है इसको बनाना, कोई भी इसको बना सकता है। अगर उसको सिलाई चलाना नहीं आता या क्रोशिया चलाना नहीं आता वो भी हाथ से ही ये मैट बना सकता है। तो सारे फंदे हम इस तरीके से एक साइज़ में निकाल लेंगे। फंदे में से फंदा निकाल कर एक साइज़ के फंदे निकालना है। तो देखिए ये हमारी पूरे एक लाइन के फंदे इस तरीके से निकल आए हैं। करीब एक इंच लंबाई में हमें फंदा रखना है, एक से डेढ़ इंच रख सकते हैं आप। और इस तरीके से अब हमारी ये दूसरी रो कंप्लीट होगी तो यहाँ से हमारी चोटी जैसी डिज़ाइन बनना स्टार्ट हो जाएगी। तो किनारे का जो फंदा है उसमें से हम फंदे में से फंदा निकालेंगे। बस हमें इसमें यही करना है, जो हमारे सारे फंदे हैं उसमें से फंदे में से फंदा निकालना है। एक भी फंदा हमें इसमें छोड़ना नहीं है, नहीं तो पूरी चटाई ही बेकार हो जाएगी, गलती से भी नहीं छोड़ना है। सारे फंदे में से हमें फंदे निकालना है। इस तरीके से हमारी ये बुनाई बनेगी। इस तरीके से फंदे में से फंदा निकालते जाएंगे। मैं आपको एकदम धीरे-धीरे से समझा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो। तो तीन चार लाइनें डलेंगी तब आपको इसमें डिज़ाइन समझ में आएगी इस तरीके से। इसी तरीके से हमें ये पूरी दूसरी रो कंप्लीट कर लेनी है। इस तरीके से हम दूसरी रो कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी दूसरी रो कंप्लीट हो गई है और एकदम सेम साइज़ के फंदे भरे हैं। और इधर से हम तीसरी साइड से इस तरीके से हमारी तीसरी लाइन है, किनारे से हम फंदा भरेंगे, फंदे में से फंदा। अभी ये आपको फंदे फैले हुए लगेंगे, जब आप इसका चटाई का एंड करोगे तो एकदम सेम लेवल हमारा इसका चटाई का बन जाएगा। इस तरीके से फंदे में से फंदा निकालते हुए और इस चटाई को कंटिन्यू बनाते जाएंगे। तो काफ़ी थिकनेस के साथ बनती है ये, काफ़ी गुदगुदी और सॉफ्ट बनती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है, क्योंकि बड़े-बड़े फंदे रहते हैं तो फंदे में से फंदा निकालते हुए काफ़ी जल्दी बन जाती है और काफ़ी इसमें मन लगता है बनाने में, क्योंकि काफ़ी फास्ट बनती है। इस तरीके से हमने इसको यहाँ तक बुन लिया है। अब देखिए हमारी डिज़ाइन इसमें दिखने लगी है। तो एकदम चोटी जैसी ये बनती जाती है और पीछे से हमारे सारे फंदे उल्टे-उल्टे होते हैं और आगे से इस तरीके से सीधे। तो जैसा स्वेटर बुनता है वैसे ही ये हाथ से बुनाई होती जाती है।
इस तरीके से हमें किनारे से फंदे से फंदा भरना है और एकदम सारे फंदों में से इसी तरीके से फंदे से फंदा निकालना है। तो अगर आपके पास बहुत सारे मल्टी कलर के दुपट्टे हैं रंग बिरंगे तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इस तरीके से जितनी कलर आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और ये इस तरीके से कंटिन्यू हम बनाते जाएंगे। तो फ्रेंड्स अभी हमने आपको इतना बनाकर बताया है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब इसको हम इसका एंड करना भी बताएंगे। इस तरीके से दो फंदे हम पकड़ेंगे, एक किनारी का और एक जस्ट उसके बगल का। इस तरीके से दो फंदे पकड़ लेंगे। अब इसको हम आपको लॉक करना बता रहे हैं कि इन फंदों को हमें बंद कैसे करना है। तो दो फंदे पकड़ेंगे और दो फंदे को इस तरीके से एक उंगली में डालकर और जो हमारा इस तरीके से डोरी है उसको इसी में से निकाल देंगे। तो दो फंदे का हमें एक फंदा करना है। अब एक ये फंदा बन गया। अब बगल वाला जो फंदा है उसको इस तरीके से पकड़ेंगे और ये हमारे दो फंदे बन गए और जो हमारी डोरी है उसको इसी में से निकाल देंगे। तो इस तरीके से ये हमारी चटाई का एंड हो जाता है। तो ये अच्छे से लॉक हो जाती है। तो जैसे स्वेटर को हम अपने फंदे घटाते हैं, दो फंदे का एक करते हैं, वैसे ही हम इसको हाथ से घटाएंगे, दो फंदे का एक बनाएंगे। इस तरीके से दो फंदे लेंगे और दो फंदे में से हम इस तरीके से अपनी डोरी को निकालते हुए दो फंदे का एक कर देंगे। इस तरीके से ये बहुत ही सरल तरीके से हमारी मैट इस तरीके से सारे फंदे घट जाते हैं। तो जितनी लंबी आपको रखनी हो उतनी लंबी बनाकर आप इसको मैट को इस तरीके से फंदों को घटा सकते हैं। तो अभी मैंने आपको ये सैंपल के रूप में बताया है कि आप इस तरीके से इस डिज़ाइन को कंटिन्यू बनाकर काफ़ी बड़ी चटाई लेटने के लिए, बैठने के लिए बना सकते हैं अपनी साड़ियों से। इस तरीके से सारे फंदे हम अपने सिलते जाएंगे। तो देखिए ना इसमें सिलाइयों की ज़रूरत है ना क्रोशिया की, सारी चटाई हमारी हाथ से बनकर रेडी हो जाती है। अब ये लास्ट फंदा बचा है, इसको हम इस तरीके से दो फंदे का एक करेंगे इस तरीके से, और जो हमारी डोरी है उसको दोनों फंदों के बीच से निकालते हुए इस तरीके से डोरी को निकाल लेंगे। और जो अब एक फंदा हमारा लास्ट का रह गया है तो इस लास्ट फंदे से हम साड़ी का जो हमारा कपड़ा है उसको इस तरीके से निकालते हुए और इसको अच्छे से लॉक कर देंगे। अब इसको यहाँ से हम कैंची से कट कर देंगे।
इस तरीके से ये हमारा कट हो गया है। अब जो हमारा इस तरीके से कॉर्नर है, इसको हम सुई धागे से पीछे ही कॉर्नर में अच्छे से इसको यहीं से दबाकर, और दिखाई भी नहीं देगा कि हमारा ये कहाँ पर दबा है, इस तरीके से दबाकर और सुई धागे से इसको सिल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी हाथ से बनकर ये बहुत ही खूबसूरत सी चटाई बनकर रेडी हो गई है और काफ़ी थिकनेस के साथ बनती है, काफ़ी गुदगुदी और सॉफ्ट बनती है, क्योंकि काफ़ी मोटी-मोटी जो पट्टियाँ काटी थी हमने उसकी वजह से इसमें काफ़ी थिकनेस आ जाती है। अगर आपके पास पुराने दुपट्टे पड़े हों तो सारे दुपट्टों को इस तरीके से लंबी लंबी स्ट्रिप काट के काफ़ी बड़े साइज़ में आप ये चटाई बना सकते हैं। और अगर आपके पास साड़ियाँ हों तो आप साड़ियों की इस तरीके से काफ़ी बड़े साइज़ में चटाई बना सकते हैं। तो काफ़ी थिकनेस के साथ बनती है और काफ़ी सुंदर लगती है और हाथ से बनती है मोटे मोटे फंदों से, तो बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।